आप जानते होंगे कि सोडियम क्लोराइड को सामाने तह सॉल्ट यानि नमक कहा जाता है सोडियम क्लोराइड में सोडियम और क्लोराइड आयन्स होते हैं जो त्री डायमेंशनल लेटिस स्ट्रक्चर यानि त्रिवेमिय जाली दार संगरचना में विवस्थत होते हैं इसी चैनल के दूसरे वीडियोज में आप नमक के गुणधर्म और उसके एक्स्ट्रक्चन यानि निश्कर्षन के बारे में जान सकते हैं इस वीडियो में हम रोज के खाने में नमक के महत्वकों जानेंगे नियमेत रूप से इस्तिमाल किये जाने वाला नमक हमारे खाने के स्वाद को बढ़ा देता है वास्तव में देखा जाए तो नमक और मिर्च दो ऐसी चीज़े हैं जिनका इस्तिमाल दुनिया में शायद ही कोई न करता हो इस्तिमाल में लाया जाने वाला अधिकतर नमक आयोडाइजड होता है यानि उस नमक में आयोडीन मिलाई गई है ये आयोडाइजड नमक थाईरोइड ग्रंथी को बढ़ने से रोपता है शरीर में आयोडीन की कमी से आपको गॉटर यानि घेंगा रोग हो सकता है खाने का स्वाद बढ़ाने के लावा इसका इस्तिमाल प्रिजर्वेटिव यानि परिरक्षक के रूप में भी किया जाता है ये बैक्टीरिया और मोल्ड यानि जीवानों और फपूंद को मार कर खाने को खराब होने से बचाता है खाने को खराब होने से बचाने के लिए सामाने तहर क्योरिंग विधी का इस्तिमाल किया जाता है। और भीतर रहने वाली बैक्टीरिया का पानी बाहर आ जाता है। इस तरह ये बैक्टीरिया मर जाते हैं और खाद्य पदार्थ खराब नहीं होता। खाने को पिकलिंग विधी से भी संरक्षित किया जा सकता है। इसमें हम वातावरन को ड्राई यानी शुष्क कर देते हैं। हलांकि पिकलिंग विधी का इस्तिमाल एक्वाज एन्वारमेंट यानी जलिये वातावरन में किया जाता है। इस विधी में हम खाद्य पदार्थ को ब्राइन या खारे पानी में रखते हैं। ठीक पहले वाली प्रक्रिया यहाँ पे भी होती है, जिसमें हाइपर्टॉनिक एंवायमेंट बनता है। परणाम स्वरूप परासरनदा बढ़ जाता है, जिससे जीवानुओं और कोशिकाओं का पानी बाहर आ जाता है और वो मर जाते हैं। इस तरह संग्रक्षित किये गए खादे पदार्थों का स्वाद नमकीन होता है। रखने के लिए खाने में नमक को शामिल करना आवशक है। हलांकि इसका अत्यधिक सेवन करने से कई बीमारियां भी हो सकती है। इसके जादा इस्तिमाल से ब्लड प्रेशर बढ़ जाता है, जिससे कई तरह की दिल की बीमारियां हो सकती है। मेडिकल साइन्स की भाषा में हाई ब्लड प्रेशर को हाई पोटेंशन कहा जाता है। खाने में इस्तिमाल किये जाने वाले नमक का कुछ हिस्सा शरीर की जरूरी प्रक्रियाओं में इस्तिमाल होता है और बचा हुआ मूतर के जरीये शरीर से बाहर निकल जाता है। लेकिन जब नमक का इस्तिमाल अत्यधिक मातरा में किया जाता है तो हमारी किड्नीज यानी गुर्दे बचे हुए नमक को अलग करने के लिए तेजी से काम नहीं कर पाते हैं, जिससे ये हमारी ब्लड स्ट्रीम यानी रक्तधारा में मिल जाता है, जिसके फलस्वरूप ये ब बढ़ जाएगा, इस बढ़े हुए खून के आयतन के लिए अतरिक्त जगह ना होने के कारण हमारा ब्लड प्रेशर बढ़ जाएगा, बढ़े हुए ब्लड प्रेशर का सामना करने के लिए रक्तधारा मूटी और मजबूत हो जाती है, इसके बाद ब्लड प्रेशर फिर से बढ़ जाता है हाई ब्लड प्रेशर यानि उच्छ रक्तचाप का इलाज न करवाने पे आपके दिमाग की रक्तवाहिकाई फट सकती है जिससे आपको ब्रेन स्ट्रोक हो सकता है रक्तचाप में वृध्धी का मतलब ये भी है कि आपके दिल की मांसपेशियों को छूटी रक पंप करना कठें हो जाता है इससे दिल की मांसपेशियां समय के साथ बढ़ती जाती है रक्तवाहिकाउं में नियमित तरीके से खुन का प्रवाहन होने से हाट फेल भी हो सकता है खाने में नमक की मातरा कम करने से इस तरह की समस्याओं से निप्टा जा सकता है डिबबंद पैकिटों पे नमक को सामानिता सोडियम लिखा जाता है एक वयस्क व्यक्ति को दिन भर में 1500 मिलिग्रेम या एक टी स्पून से कम नमक का सेवन करें